कोनिचिवा मिनासान। So welcome back to my channel. तो आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं आपका Minna no nihongo का जो चैप्टर नंबर 12 है उसके बारे में। तो इस चैप्टर में आज हम कुछ और एडिशनल चीज़ सीखने जा रहे हैं। अब तक के जितने भी चैप्टर्स थे ये थोड़ा सा उनसे अलग है, लेकिन हाँ इसका जो लिंक है वो आपके पीछे के चैप्टर से ही है जो आपने ऑलरेडी कर लिया है। तो चलिए आज के इस टॉपिक में हम, आज के इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं आपका एक तो सबसे पहले नाउन, देन उसके बाद ना adjective एंड ई adjective. तो ना adjective एंड ई adjective जो था वो हमने बहुत अच्छे से किया था। मैंने अपनी लास्ट जो I think seventh या एट चैप्टर था जिसमें मैंने आपको ये ना adjectiv और ई adjectiv को अच्छे से पढ़ाया था। उस चैप्टर के अंदर हमने पढ़ा था कि कैसे हम ना adjectiv और ई adjectiv का वहाँ पर हमने सिंपली प्रेजेंट में और फ्यूचर में हमने उसका यूज़ सीखा था, उसका नेगेटिव बनाना सीखा था। आज के इस चैप्टर में ऐसा स्पेशल क्या है वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो आज के इस चैप्टर में ऐसा क्या है जो थोड़ा अच्छा होने वाला है, आई मीन थोड़ा स्पेशल है। आज आप क्या सीखोगे मैं आपको बता दूँ। थोड़ा चैप्टर देखने में थोड़ा सा आप कहोगे कि लगता है कि ये थोड़ा डिफिकल्ट है, बट डिफ़िकल्ट बिल्कुल भी नहीं है। अगर आपने ना के शी ई के शी यानी adjectiv जो है अगर अच्छे से समझ रखा है तो बिल्कुल वही है। आप उसमें थोड़ी सी एक एडिशनल चीज़ इसके अंदर ऐड कर दीजिए, वो है आपका पास्ट। पास्ट का अफर्मेटिव एंड पास्ट का आपको नेगेटिव यहाँ पे बनाना सीखना है। तो थोड़ी सी आपको प्रॉब्लम आएगी नेगेटिव के टाइम पर पास्ट का बनाते वक्त। तो आज की इस वीडियो में हम यही बात करने जा रहे हैं। तो चलिए चलते हैं आज के जो चैप्टर है, चैप्टर नंबर 12। तो इसके अंदर सबसे पहले दे रखा है पास्ट टेंस, या तीन चीज़ें हम सीख रहे हैं, नाउन का पास्ट टेंस बनाना, ना adjectiv का एंड आपका ई adjective का। इन तीनों चीज़ों का आज past affirmative and past negative क्या होता है वो हम सीख रहे हैं। तो सबसे पहले इसको अच्छे से समझने के लिए मैंने एक टेबल आपको यहाँ बना के दिखाई है। इसके अंदर सबसे पहले जैसे प्रेजेंट एंड फ्यूचर के ले लिया एंड then इधर पास्ट के ले लिया। अब यहाँ पर देखने वाली चीज़ क्या है, ये एफर्मेटिव है, ये नेगेटिव है। यहाँ एक्चुअली बुक में क्या है आपके दो टॉपिक दे रखे हैं। पहला नाउन, जो नाउन है और ना adjectiv उसको वन टॉपिक में क्लियर कर रखा है, और जो आपका ई adjectiv वो सेकंड नंबर टॉपिक में क्लियर कर रखा है। बट मैं इन सबको तीनों को एक साथ क्लियर करूँगा क्योंकि बहुत ज़्यादा कोई टफ है नहीं, ठीक है। आप बस मेरी बात को ध्यान से सुनते रहना, अगर सुन रहे हैं, समझ रहे हैं। और हाँ, स्पेशली अगर ना adjectiv ई adjective में अगर आपको थोड़ा सा डाउट है तो आप ऊपर जाके आई बटन पर आप प्रेस करके अपनी ना adjectiv और ई adjective वाला चैप्टर है उसको वहाँ पे देख सकते हैं। तो चलिए आगे चलते हैं। अब यहाँ पर क्या दे रखा है, सबसे पहले अफर्मेटिव नाउन। मैंने एक इसका एग्जाम्पल लिया, उदाहरण लिया, आप कोई भी नाउन ले सकते हैं। जैसे मैंने यूकी लिया। सिंपली अगर मुझे कुछ बात कहनी हो, कोई सेंटेंस बोलना हो नाउन में, तो यूकी के साथ मैं दिस लगा के बोल सकता हूँ। जैसे मैं कहूँ कि आश्तावा यूकी दिस, यानी कि कल जो है वो थोड़ा स्नो वाला मौसम रहेगा, स्नोई मौसम रहेगा, हम इस तरह के बोले तो आश्तावा यूकी दिस। तो यूकी के साथ प्रेजेंट में अगर बोलेंगे तो दिस, या फ्यूचर में ही बोलेंगे तब भी हम यूकी दिस ही लगाएंगे, राइट। अब हम बात करते हैं ना adjective. जब आप ना adjective की बात करते हो, जैसे मैं कहूँ सुमित सान व शिनसेत्सु दिस, सुमित सान जो है बहुत ही ज़्यादा काइंड है, शिनसेत्सु दिस, ठीक है।
तो यहाँ पर प्रेजेंट के केस में ही मैंने दिस लगाया, ये चीज़ समझ में आ रही है। अब अगर इन दोनों को तो क्या है, एक चीज़ हमेशा ध्यान रखना, जो नाउन है और जो नाउन ना adjectiv है ना, वो दोनों सेम ही रिएक्ट करते हैं, यानी कि इनका बिहेवियर सेम ही रहता है। यानी कि जो ये एफर्मेटिव में है ये नेगेटिव में भी सेम ही रहते हैं। सेम का इन द सेंस कि जो उनकी पीछे की फॉर्मेशन होती है ना, वो सेम ही तरीके से चेंज होती है। जैसे कि एग्जांपल देखिए, नाउन यूकी दिस, अगर मैं इसका नेगेटिव बनाऊंगा तो यूकी जा अरिमासेन हो जाएगा, एंड अगर शिनसेत्सु का मैं नेगेटिव बनाऊंगा तो शिनसेत्सु जा अरिमासेन या देवा अरिमासेन हो जाएगा। तो कहने का मतलब दोनों के पीछे अगर नेगेटिव में हम बात करें तो जा अरिमासेन दोनों के पीछे आ रहा है, यानी कि ये दोनों बिहेवियर में सेम है। तो याद कर रखने के पर्पज़ से मैं आपको बता रहा हूँ, नाउन और आपका ना adjectiv ये दोनों सेम बिहेवियर करते हैं, यानी कॉमन बिहेवियर होता है इनका। बट ई adjectiv थोड़ा सा अलग है, इसलिए इसको सेकंड पैटर्न में, आई मीन सेकंड टॉपिक में इसको ब्रीफ किया गया आपकी बुक में। लेकिन हम साथ ही साथ बात कर रहे हैं यहाँ पे ई adjectiv की भी। तो देखिए ई adjectiv कैसे काम करता है, मैंने आपको पीछे की वीडियो में भी बताया था। ई adjectiv जब हम बनाते हैं, जैसे कि मुजुकाशी एक वर्ड ले लिए, ई adjectiv है यानी डिफ़िकल्ट, अताताकाई वार्म हो गया, ठीक है। अब इसका जब हम मुजुकाशी का जब हम नेगेटिव बनाते हैं, नीचे मैंने दे रखा है, तो मुजुकाशी ई हटा के कुनाई लगा देते हैं। ये मैंने आपको बहुत अच्छे से समझाया था, अगर आपने वो वीडियो देखी है तो। तो यहाँ पर क्या है, ई हटा के आप कुनाई ऐड कर देते हो। ये तो हमने सीखा था पहले और इसमें हमें कोई दिक्कत नहीं थी, बहुत अच्छे से हमने सीखा था, सब में ई हटा के कुनाई लगा देना था, ठीक है। अब हमें क्या सीखना है, अब हमें जो मेन चीज़ सीखनी है वो ये वाली है, पास्ट। बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन आती है स्टार्टिंग में कि आप जब पढ़ते हो ना तो आप कन्फ्यूज जाते हो, मैं कहाँ इसे कैसे बोलूँ किस तरीके से। तो आपको कन्फ्यूजन नहीं रखना बिल्कुल भी, जैसे मैं बता रहा हूँ सिंपली वैसे करना है, ठीक है। तो अब जैसे ये मैंने बताया था ना नाउन और आपका ना adjectiv, ये दोनों सिमिलर हैं, इसलिए मैंने इन दोनों को सेम करके दिस लगाया था। अब इसका अगर हम पास में बात करें तो ये कैसे बन जाएगा, ये बन जाएगा यूकी और शिनसेत्सु देश्ता लग जाएगा इनके पीछे, तो ये पास बन जाएगा। जैसे मैं कहूँ किनो हुआ यूकी दश्ता, कल जो था वो स्नोई वेदर था, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने यूकी लगा दिया और यूकी के साथ दिश्ता, क्योंकि पास की बात होगी तो मैंने यूकी लगा दिया। अब ये थोड़ा ऑड हो जाएगा, बट जस्ट फॉर एग्जांपल मैं कहूँ कि जैसे कोई मीरा सान है या कोई भी है, वो बहुत ही दयालु इंसान था, काइंड पर्सन था, अगर जैसे हम बोलते हैं था पास के सेंस में, तो आ, मीरा सान व शिनसेत्सु दिश्ता, इस तरीके से हो जाएगा। तो यूकी दिश्ता शिनसेत्सु दिश्ता दोनों इस तरीके से रहता है। अब बात कर रहे हैं हम ई adjective में, ये थोड़ा सा ध्यान से देखना। मुजुकाशी दिस, ठीक है। अभी हमने क्या पढ़ा था ई adjective में, यहाँ पे हमने नॉर्मली मुजुकाशी लगाया था, लेकिन जब हम कोई बात पास की करें, जैसे कि इसका एग्जांपल दूँ, कोनो शिगोतो वा मुजुकाशी दिस, ये जो वर्क है ना ये थोड़ा डिफिकल्ट है, मैंने प्रेजेंट में बोला। अब मैं यही यही सेंटेंस अगर मैं पास में बोलूँ कि ये काम जो है ना वो मुश्किल था, ये काम बहुत मुश्किल था, कोनो शिगोतो वा मुजुकाशी कात्ता दिस, ठीक है, कोनो शिगोतो वा मुजुकाशी कात्ता देस। अब यहाँ पे क्या चीज़ चेंज हो रही है, तो आप देखोगे शी के बाद जो ई आता है, ई को रिमूव कर दिया है और वहाँ पीछे कात्ता लगा दिया है। और आपको हर ई adjectiv सब में ई हटाकर ई रिमूव करके कात्ता लगा के दिस लगाना है पीछे। अगर आपने ई रिमूव करके कात्ता और दिस लगा दिया तो वो हो गया आपका पास्ट का अफर्मेटिव। एक दूसरा एग्जाम्पल देखें नीचे, ये मैंने जानबूझ के लिखा है, ये वर्ड बहुत ज़्यादा परेशान करता है सभी को क्योंकि मुंह से निकलता ही नहीं है, जुबान लड़खड़ा जाती है इसको बोलने में। जैसे अताता काई दिस, ये बोलता है अताता काई यानी कि वार्म। जब इसको हम पास्ट में बनाएंगे इसका अफर्मेटिव तो ये होगा अताता काकात्ता दिस, अताता काकात्ता दिस, यानी कि दो बार ताता और काका, अताता काका, अताता काकात्ता दिस। मैं अभी एक बार अटक गया। तो कहने का मतलब जब आप पास्ट बनाते हो ना तो ई हटा देते हो और कात्ता पीछे ऐड कर देते हो। ध्यान रखना ई हटेगा वहाँ कात्ता दिस ऐड हो जाएगा पीछे। अब जैसे ये अताता काई ई पे ख़त्म हो रहा था इसलिए मैंने का दो बार लिया है, अताता का कात्ता दिस, ठीक है। तो I hope आपको समझ में आ रही होंगी चीज़। इस pattern में मेन जो चीज़ समझने की है ना वो ई फॉर्म को समझाने के लिए उन्होंने ये ना और नाउन को समझाया आपको आपको। बाय the way ये सारी चीज़ें आप ऑलरेडी पढ़ चुके हो पीछे, ठीक है। तो मुझे नहीं लगता कि आपको बहुत ज़्यादा इसमें ध्यान देने की ज़रूरत होगी क्योंकि आपने नेगेटिव भी बनाए हैं प्रेजेंट के, अफर्मेटिव और नेगेटिव। हाँ पास्ट के नहीं बनाए थे, ये आप सी चीज़ सीख रहे हो इन तीनों के केस में। और यहाँ पर स्पेशली ई adjectiv जो है वो इस तरीके से रिएक्ट करता है। ये तो था आपका पास्ट में ई adjectiv का अफर्मेटिव, लेकिन अब हम बात कर रहे हैं पास्ट में ही आपका ई adjective का नेगेटिव कैसे बनेगा, ये थोड़ा इंटरेस्टिंग होगा। सबसे पहले हम नाउन की बात कर रहे हैं। अगर जैसे मैंने कहा था कि किनोवा युकी देशता, ठीक है, तो कल जो था स्नोई वेदर था, अगर मैं बोलूँ कल स्नोई वेदर नहीं था, ठीक है, तो उस केस में सिंपल है, पीछे दिश्ता तो लगेगा ही क्योंकि वो पास्ट है, तो किनोवा युकिजा अरिमासेन दिश्ता या युकी देवा अरिमासेन दिश्ता, सिंपल है, ठीक है। पीछे हम कुछ भी नहीं कर रहे हैं, मासेन हम यहाँ पर मासेन लगा रहे थे, यहाँ पर पीछे दिश्ता लगा दिया, यानी कि पास का सेंस आ गया, कल नहीं था ये हो गया। नया adjectiv में भी शिनसेत्सु देस या शिनसेत्सु जा अरिमासेन दिश्ता, अनोहितोवा शिनसेत्सु जा अरिमासेन दिश्ता, इस तरीके से। वो शिनसेत्सु नहीं था यानी काइंड नहीं था, हम इस तरीके से बोल सकते हैं। अब बात कर रहे हैं हम ई adjectiv की, मुजुकाशी कात्ता, ये तो पता है ई रिमूव करा और हमने कात्ता लगा दिया था। अब यहाँ पर जब आप ई के उशी का पास्ट का नेगेटिव बना रहे हो तो कैसे बनाएंगे, मुजुकाशी कुना कुनाकात्ता दिस, ये थोड़ा सा और आपको सीखना पड़ेगा। यहाँ पर भी आप ई रिमूव कर रहे हो, क्या रिमूव कर रहे हो, ई रिमूव कर रहे हो, और ई के बाद ये पूरा वर्ड ऐड कर रहे हो, कुनाकात्ता दिस। कुना स्पेशली चीज़ है यहाँ पे कुना, कोई भी चीज़ आ रही है, कोई भी ई adjectiv आ रही है तो ई रिमूव होगी, वहाँ पे कुना कात्ता लग जाएगा, इतना ध्यान रखना। ये नेगेटिव में जाता है इसलिए कुना कात्ता, कुना का मतलब नेगेटिव सेंस में आप ले लीजिए, और कात्ता यानी कि पास पास्ट ही होता है। अताता काई अताता काकू नाका, सॉरी अताता काकू नाकात्ता दिस, थोड़ा सा बोलने में डिफ़िकल्ट हो रही है ये चीज़ें। इस तरीके से आप इसको बनाएंगे। ये सिर्फ मुजुकाशी के लिए ही मैं यूज़ नहीं करूँगा, जैसे कि आप इसका ई adjectiv ले लो, जैसे कि मैं कहूँ इसोगाशी। अगर मैं कहूँ अभी मैं बिज़ी हूँ, इमा इसोगाशी देश, प्रेजेंट हो गया। मैं कहूँ कि कल मैं बिज़ी था, इसोगाशी देशता, किनो इसोगाशी देशता। मैं कहूँ कल मैं बिज़ी नहीं था, अब मैं पास्ट का ही नेगेटिव बनाऊँ, किनोवा इसोगाशी कुनाकात्ता दिस, ये बनेगा। ठीक है, अगर मैं प्रेजेंट में कहूँ मैं अभी बिज़ी हूँ तो इसोगाशी दिस, मैं अभी बिज़ी नहीं हूँ तो इसी इसोगाशी कुनाई दिस, इसोगाशी कुनाई दिस, ये मैंने आपको पढ़ाया था, कुनाई लगता है वहाँ पे। तो प्रेजेंट में एक चीज़ आप यहाँ से हिंट भी ले सकते हो, प्रेजेंट में जब आप कुनाई लगा रहे हो तो सेम कुनाई है, ठीक है। आपने करना क्या है, पास में वो कुनाई का कुना तो सेम ही है, फिर पीछे कात्ता लगा देना है, कात्ता लगते के साथ ही वो पास का सेंस आ जाता है, जो हमने ऊपर भी करा कात्ता। I hope समझ में आ रही होंगी चीज़ें। अगर इसके बावजूद भी आपको कोई डाउट है तो मैं यही कहूँगा कि आपकी जो सेवन्थ या एट चैप्टर में जो vocab दे रखी है ना, ई adjectiv, आप उसे निकालिए और उन पर प्रैक्टिस करके देखिए। ठीक है, एक वर्ड होता है ई, ये वाला ई, जिसका मतलब होता है अच्छा, गुड के लिए। जब हम इसे पास में बनाते हैं तो योकात्ता बोलते हैं, अच्छा था, ई दिश्ता, या फिर आप बोल सकते हो योकात्ता दिस. ठीक है, ई दिस का योकात्ता दिस हो जाता है पास्ट में। अब इस चैप्टर में स्पेशली सबसे पहले यही बहुत ज़रूरी चीज़ थी, इसलिए मैंने इसको इंट्रो कराना आपको बहुत ज़रूरी समझा। अब इसके बाद एक क्वेश्चन ले लेते हैं और उस क्वेश्चन में आंसर कैसे हो रहे हैं वो चीज़ देखते हैं। तो I hope ये आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। फर्स्ट pattern मेन यही था, इसी में टाइम लगना था। फर्स्ट है किनो वा अत्सुकात्ता देसु का। अब मैं किसी से पूछूं कल क्या गर्मी थी, तो फॉर एग्जांपल मेरा फ्रेंड जो है वो शिमला में है, कहीं पे भी है, मैं उससे पूछूं कल क्या गर्मी थी वहाँ पे। अब उसके ऊपर अगर वो कहेगा कि हाँ गर्मी थी तो हाई अत्सुकात्ता देसु, गर्मी थी। अगर नहीं थी ये अत्सुकुनाकात्ता देसु, अत्सुकुनाकात्ता देसु, नहीं गर्मी नहीं थी। इस तरीके से इन्हें यूज़ करते हैं। सो I hope आपको ये चीज़ समझ में आई होगी। इसके बाद के जो pattern है बहुत अच्छे pattern है, बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल हैं और आपको सीखने में मज़ा आएगा। तो चलिए चलते हैं दूसरे pattern की तरफ। तो चलिए अब चलते हैं हम नेक्स्ट जो हमारा थर्ड pattern है उसके अंदर हमने क्या सीखना है तो उसके बारे में आप डिस्कस कर लेते हैं। तो थर्ड pattern है नाउन वन व नाउन टू योरी adjective दिस। अब एक्चुअली में ये है क्या और किस तरीके से ये फॉर्म हम किस तरीके से यूज़ करेंगे वो देखते हैं। देखिए नाउन वन और नाउन टू, यहाँ पर हम दो नाउन की बात कर रहे हैं और दोनों नाउन को कंपैरिजन कर रहे हैं, यानी कि नाउन वन और नाउन टू। अब किस तरीके से वो देखिए, नाउन वन जो है नाउन टू की कंपैरिजन में अब क्या adjectiv आप लगा सकते हो। एग्जाम्पल देखते हैं सबसे पहले, रिंगो व बनाना योरी तकाई दिस। रिंगो यानी ऑरेंज बोलते हैं, अब बनाना आपको बताइए, तो जो ऑरेंज है वो बनाना की कंपैरिजन में क्या है, तकाई है, यानी कि एक्सपेंसिव है। रिंगो व बनाना योरी तकाई दिस। अब जो नाउन हम आगे रख रहे हैं ना, ध्यान रखना, मेन चीज़ हम इसको फोकस कर रहे हैं नाउन वन को, कि जो नाउन वन है ना हम उसके लिए कहना चाह रहे हैं कोई चीज़। रिंगो वा बनाना योरी, नाउन टू योरी, ये नाउन वन हो गया और ये आपका नाउन टू हो गया। Noun one Ringo and noun two banana. तो रिंगो वा बनाना योरी तकाई देस, यानी नाउन वन जो है वो नाउन टू की कंपैरिजन में adjective दिस है। इस तरीके से pattern यूज होगा। अब इसको हम उल्टा करते हैं, बनाना वा, बस सेंटेंस के जो सेंस होंगे लास्ट में वो चेंज हो जाएंगे। बनाना वा रिंगो योरी यासुई दिस, यानी कि जो बनाना है वो ऑरेंज की कंपैरिजन में सस्ते हैं। यहाँ पे इसका सेंस ये होता है। थर्ड, हिकोकी वा देनशा योरी जुत्तो हयाई दिस, यानी कि जो एरोप्लेन है वो ट्रेन की कंपैरिजन में बहुत ज़्यादा फास्ट है। मतलब आपको कहीं जाना हो तो वहीं आपको आठ घंटे का ट्रेन से लग रहे तो आप वहीं फ़्लाइट से जाएंगे तो दो ढाई घंटे में पहुंच जाएंगे, हार्डली डेढ़ दो ढाई घंटे हार्डली आप मान लीजिए। इंदो वा निहोन योरी जुत्तो ओकी दिस, अगर हम जापान और इंडिया की कंपैरिजन करें क्षेत्रफल के हिसाब से तो इंडिया बहुत बड़ा है जापान की कंपैरिजन में, तो इसलिए जुत्तो लगा है बहुत बड़े के सेंस में। सो I hope इस pattern में आपको कोई कंपैरिजन, जो कंपैरिजन का pattern है उसके अंदर आपको कोई इशू नहीं होगा, किसी के का, किसी का भी कंपैरिजन आप कर सकते हो, ठीक है। तो बहुत ईजी रहेगा आप इस तरीके से आप इसको अगर यूज़ करोगे। नाउन वन वा नाउन टू योरी adjective रमेश सान वा सुरेश सान योरी तोतेमो ई तो दिस, रमेश सान जो है वो सुरेश सान कंपैरिजन में बहुत अच्छा इंसान है या बहुत अच्छा है। हैंडसम दिस, हैंडसम है। तो हम कुछ भी जो यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं, कंपैरिजन कर सकते हैं। फोर्थ pattern पे चलते हैं। नाउन वन तो नाउन टू तो दोचिरा का adjective दिस का। यहाँ पर हम दो ऑप्शन रखते हैं फोर्थ pattern में। दो ऑप्शन में से हम पूछते हैं किसी से कि कौन सा बेस्ट है, which one is best. तो यहाँ पर दोचीरा हमेशा यूज़ होगा और दोचीरे का जो दोचीरा का जो मीन है यहाँ पे वो आपका सिमिलर है विच, ठीक है। वैसे दो को से दोचीरा बनता है, पोलाइट फॉर्म में आ जाता है दोचीरा, बट दोचीरा का यहाँ पे ये अलग यूज़ है विच के सेंस, विच के सेंस में, तो इसको ध्यान रखना हमेशा। एग्जाम्पल देखते हैं। देरी तो मुंबई तो दोचीरा का ओकी दिस का। जब आप किसी से पूछोगे ना दो ऑब्जेक्ट रख करके आप उनमें कंपैरिजन करवा रहे हो या फिर आप ये कहो कि इनमें से कौन सी चीज़ बेस्ट है, देरी तो मुंबई तो दोचिरा का ओकी दिस का। So which is the biggest, like Delhi और मुंबई, कौन सी स्टेट जो है वो बिगेस्ट है, बड़ी है इस क्षेत्रफल की बात अगर हम बात करें तो, तो मुंबई न होगा ओकी दिस. देखो सिंपली इन इंग्लिश हम बात करें तो मुंबई हम सिंपली जवाब देंगे, हिंदी में बात करें तो भी हम मुंबई बोलेंगे। बट जापान japanese language जब हम बात करते हैं ना, सिलेक्टिवली एक चीज़ हम सिलेक्ट करते हैं तो मुंबई न होगा ओकी दिस. आपको इस तरीके से प्रॉपर बोलना पड़ेगा, मतलब आप मुंबई पे ख़त्म नहीं करोगे, आपको पूरा ही बताना पड़ेगा मुंबई न होगा ओकी दिस. तो नो होगा ये आपको ध्यान रखना है, ये लगाना ही लगाना है। दूसरा एग्जाम्पल, और इसके नीचे मैंने ये लिखा था noun one slash noun two no होगा adjective दिस. तो इस क्वेश्चन का ये आंसर है।
चोरे तो चोरे यानी छोले, चोरे तो राजमा तो दोचिरा का सुकी देसु का। अगर आपसे कोई इंडियन खाने के बारे में, फूड के बारे में चॉइस की चॉइस पूछी जाए कि छोले या राजमा, इन दोनों में से आपको सबसे ज़्यादा चीज़ कौन सी अच्छी लगती है? तो जो पंजाबी लोग हैं वैसे दोनों ही पसंद करते हैं बहुत ज़्यादा। मेरे फ्रेंड बहुत से थे पंजाबी, तो उन्हें बहुत वो कहते थे भाई ये राजमा वाजमा तो सब पसंद है, हमारी बहुत ज़्यादा फेवरेट चीज़ है। तो चोरे तो राजमा तो दो चिरा का सुकी देसु का। तो अगर आप इनमें से आप कोई कोई एक चॉइस है आपकी कि आपको राजमा पसंद है या चोरे पसंद है, तो वो आप यूज़ कर सकते हो। चोरे नो होगा सुकी दिस, ठीक है, चोरे नो होगा सुकी दिस, आप इस तरीके से बोल सकते हो। बट ऐसा लेट्स सपोज कि आपको दोनों ही चीज़ें पसंद है तो उस केस में आप क्या बोलोगे? तो उस केस में आप बोलोगे दोचिरा मो सुकी दिस, दोचिरा मो सुकी दिस। यहाँ पर मैंने लिख रखा है दोचिरा मो सुकी दिस। देखो अभी जो मैं बता रहा हूँ ना आपको बहुत ईजी वे में बता रहा हूँ, बहुत ही सिंपल वे में। मैं ये सोच के आपको पढ़ा रहा हूँ एज अ, बिल्कुल आप ये समझ लीजिए एज अ फ्रेंड कि मैं आपके पास ही बैठ कर आपको बता रहा हूँ कि ये चीज़ ऐसी है, बहुत सिंपली वे में। क्योंकि जब मैं पढ़ता था ना मेरे साथ भी दिक्कत होती थी कि मुझे समझ में नहीं आती थी चीज़ें pattern की यार कैसे करूँ। ये रहता था कि टाइम कम यूज़ हो, कम से कम टाइम में मैं चीज़ों को जल्द से जल्द ऑब्जर्व करूँ और लंबे टाइम तक ऑब्जर्व करूँ। तो मेरा एक फ्रेंड था, मैं हम उनसे ही बात करते थे यूजुअली, तो वही मुझे बताता कि यार ये pattern ना इस तरीके से आप याद रख लो, ऐसे कर ले याद। तो मैं सोचता हूँ उसी तरीके से याद आपको भी हो जाए शायद, तो इसलिए मैं यही कोशिश करता हूँ कि आपको जितना ईजी वे में बता सकूँ वो बता बताने की कोशिश करता हूँ हमेशा। तो I hope इन दोनों में आपको कोई इशू आया नहीं होगा। लास्ट जो इसका pattern है, जो लास्ट टॉपिक है, अब उसकी तरफ चलते हैं। चलते हैं अब लास्ट pattern की तरफ, जो है हमारा फिफ्थ, नाउन वन नो नाका दे नानी दोको दारे इत्सु, नाउन टू का इचिबान adjective this, या फिर का इचिबान adjective this का। तो कहने का मतलब देखो यहाँ पे क्वेश्चन फॉर्म में सबसे पहले, या फिर आंसर फॉर्म में हम बाद में आते हैं। नानी किसी थिंग के लिए हम यूज़ करते हैं, दोको कोई प्लेस के लिए, दारे किसी पर्सन के लिए, एंड इत्सु ये टाइम के लिए होता है। तो देखते हैं किस तरीके से हम इसे यूज़ करेंगे। चारों का मैंने एक एक एग्जाम्पल दिए हैं। एक्चुअली ये pattern हिंदी में बोलें तो इस तरीके से यूज़ होता है कि जैसे कि मैं आपसे यूजुअली हम हिंदी में बोलते हैं ना कि मैं अगर पूछूं कि अगर आपकी खाने की लिस्ट की बात की जाए तो आप इंडियन फूड में खाने की लिस्ट में आप क्या पसंद करते हो सबसे ज़्यादा। तो इस पूरे pattern को ध्यान से सुनना। जो इंडियन फूड लिस्ट है उसमें आप, या फूड है जो इंडियन फूड में आप सबसे ज़्यादा किस चीज़ को पसंद करते हो, यानी कि इंडियन खाने में आप सबसे ज़्यादा किस चीज़ को पसंद करते हो। तो जो आप सुन रहे हो ना ये सेम वैसे ही pattern है, इसी तरीके का pattern है। अब देखिए नाउन वन नो नाका दे, ठीक है। तो जैसे मैंने कहा कि इंडियन खाने में, तो ये वही है इंडियन खाने में, नाउन वन जो हो गया इंडियन खाने में नानी क्या चीज़ सबसे ज़्यादा, इचिबान, ठीक है, adjective सुकी दिसका, ई दिसका, आप किससे पूछते हैं, तो ये वो वाला pattern है।
तो जैसे कि फर्स्ट एग्जांपल मैंने बोला है कुदामोनो ना कुदामोनो नाका दे नानी का इचिबान सुकी देसु का, यानी कि फ्रूट्स के अंदर हम बात करें, if we are talking about the fruits, so which is the which is the fruit do you like most, इस तरीके से हम बोल सकते हैं। सो मांगो का इचिबान सुकी देसु, ऑब्वियसली सी बात है, अगर आप फ्रूट्स की बात करोगे तो उसमें मैंगो जो है सबसे टॉप पर रहता है और हर किसी को पसंद है। सेकंड, मा मनाली दे दोको का इचिबान ई देसु का, अगर जैसे हम बोलूँ फॉर एग्जांपल कि मनाली में कौन सी जगह सबसे ज़्यादा अच्छी है, तो उस केस में आप आपको जो अच्छी लगे वो आप बता सकते हो। लेकिन जैसे मैं बताऊँ कि वहाँ पर एक हडिम्बा टेम्पल है, तो मैंने यहाँ पे काताकाना में हदिम्बा टेम्परू लिखा है, तो मे भी इसमें थोड़ी मिस्टेक हो सकती है, तो आप इसकी मिस्टेक को मत देखना, ठीक है। मेन जो मेरा मेरा बताने का पर्पज़ है उसको ध्यान रखना, नहीं फिर आपको सेंस यहाँ पे हडिम्बा गलत लिख दिया, टेम्पल गलत लिख दिया, तो जस्ट फॉर आपको पर बताने के पर्पज़ से मैंने यहाँ पे लिखा है। तो हदिम्बा टेम्परुगा इचिबान ईदिस, मेरे हिसाब से हडिम्बा टेम्पल है वहाँ पे जो बहुत अच्छा है, तो ये मैंने बताया। देखो यहाँ पर आपने नो नाका दे लिखा है, बट ज़रूरी नहीं है कि आप हर एक सेंटेंस में नो नाका दे नो नाका दे लगाएं, आप नो नाका दे वाले चीज़ को स्किप भी कर सकते हो, बट नाउन वन दे ये ज़रूर लगाना है, इस चीज़ का आप ध्यान रखना, ठीक है। और यूज़ भी कर सकते हो, ऐसा नहीं है मैंने कहा स्किप कर सकते हो, मीन्स ये नहीं कि आपको करना ही है। थर्ड है इचिनेन दे इत्सुगा इचिबान आत्सुई देसु का, यानी कि अगर हम वन ईयर की बात करें तो वन ईयर में सबसे ज़्यादा गर्म जो मंथ होता है वो कौन सा होता है, या फिर मैं कहूँ वन ईयर में सबसे ज़्यादा गर्मी कब होती है, तो रोकुगात्सु का इचिबान आत्सुई देसु, यानी कि रोकुगात्सु यानी जून का मंथ जो होता है वो बहुत गर्म होता है, आप ये कह सकते हो। तो रोकुगात्सु का इचिबान आत्सुई देसु, ये मैंने बताया। तो ये देख रहे हो नाउन टू का इचिबान adjective दस, ये जितने भी आंसर आ रहे हैं ना, ये नीचे वाला आंसर वाला pattern है, नाउन टू का इचिबान ये दिस, नाउन टू का इचिबान ये दिस, ठीक है। लास्ट है क्योशित्सु दे दारे का इचिबान अतमा का ई हितो दिस का, अतमा का ई हितो यानी इंटेलिजेंट। जैसे बहुत से फ्रेंड, बहुत से लोग ऐसे होते हैं इसको आत्मा आत्मा बोल देते हैं, आत्मा का ई दिस, तो आत्मा अच्छी नहीं होती, ध्यान रखना, इसको आत्मा बोलना है, आत्मा का ई दिस. तो ए सान का इचिबान आत्मा का ई हितो दिस, यानी कि ए सान जो है वो बहुत ही ज़्यादा इंटेलिजेंट पर्सन है। सो आई होप कि आपको ये सारी चीज़ बहुत अच्छे से समझ में आई होगी। आज की जो वीडियो मैंने बनाई है स्पेशली इस चैप्टर के लिए, इसके अंदर कुछ ऐसा था नहीं जो बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो। सो आई होप आपने आज की इस वीडियो में कुछ ना कुछ सीखा होगा। तो वीडियो के एंड में जाते जाते यही बोलूँगा, अगर आपने वाकई आज लगा है आपको कि आपने कुछ सीखा है तो जाते जाते वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं। और इसके अलावा लास्ट में जाते जाते बस यही है कि बहुत जल्दी आपका JLPT exam है, तो उसकी भी आप प्रैक्टिस करते रहिए। And best of luck for your exam, and keep practicing, keep smiling and take care, bye bye. मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक्स के साथ।